Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाएंगे बहुत ही शानदार सी मिठाई जो कि झटपट से बनके तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल मावे की मिठाई की तरह ही है, पर हमने इसमें मावे का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। फ्रेंड्स, फेस्टिवल का टाइम चल रहा है, आप इस मिठाई को बना करके तैयार करेंगे, बहुत ही झटपट से ये बन करके तैयार हो जाएगी। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप ले लिया है डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, यानी कि नारियल का बुरादा। जो सूखा वाला नारियल पाउडर होता है ना, वही हमने यूज़ किया है। वन फोर्थ कप हमने इसमें चीनी डाल ली है। चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। इलायची पाउडर डाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच काजू। काजू डालने से इस मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और आप इसे एक बार बना करके देखेंगे तो आपको ये मिठाई जो है बहुत ही अच्छी लगने वाली है। बिल्कुल महंगी मिठाई जैसे हम मार्केट से लाते हैं उस तरह ये इसका टेस्ट होता है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसे हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। बिल्कुल फाइन से इसका पाउडर तैयार हुआ है। इसे अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हमने इसमें डाल लिया है आधा cup milk powder. Milk powder आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो मिठाई है ना, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन करके तैयार हो जाती है और बहुत ही कम टाइम में ये उसे तैयार करा जा सकता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें दूध डाल लेते हैं। तो दूध आप यहाँ पे ठंडा या तो फिर नॉर्मल टेम्परेचर का यूज़ करें, गर्म दूध का इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो इसमें हमें बहुत ही कम दूध लगेगा। तो एक बार में बहुत ज़्यादा दूध इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो एक बार में आप एक एक चम्मच करके ही दूध का यूज़ करें। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच में ही ये बिल्कुल अच्छी तरह से डो बन करके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, एक बार में पहले एक चम्मच दूध डालें, फिर इसे मिलाएं। उसके बाद आपको जिस हिसाब से ज़रूरत पड़े उस हिसाब से ही आप इसमें दूध का यूज़ करें। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे थोड़ा सा और दूध की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम यहाँ पे एक और चम्मच दूध डाल लेते हैं। तो यहाँ हमने करीब तीन चम्मच दूध का यूज़ किया हुआ है। तो अब इसे हमें तब तक मिला लेना है जब तक कि इसमें से बिल्कुल अच्छा चिकना सा डो तैयार ना हो जाए। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हमारा जो डो है ना, बिल्कुल अच्छी तरह से चिकना सा बनते जा रहा है। और हमें यहाँ पे घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो हमने कोकोनट पाउडर यूज़ किया है उसमें ही अपना ऑयल होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल आपस में बाइंड होने लगा है। और इसका जो टेस्ट है ना, जैसे हम मार्केट से महंगी महंगी मिठाइयाँ लाते हैं उस तरीके का आता है, क्योंकि हमने इसमें काजू का यूज़ किया है और जो हमने मिल्क पाउडर का यूज़ किया है उससे इसमें मावे का टेक्सचर आता है।
आप यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा जो डो है बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। बिल्कुल चिकना सा हमें डो बना के तैयार करना है। और अगर आपका जो डो है ना वो थोड़ा गीला हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल करके इसे अच्छी तरह से मिला लें। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने छोटा पोर्शन लिया है और इसे अच्छी तरह से इस तरह से रोल की तरह शेप हमने दे दिया है। आप चाहे तो इसे लड्डू की तरह गोल गोल शेप दें या तो फिर पेड़े की तरह शेप दे सकते हैं। अपनी पसंद का कोई भी शेप आप इसमें बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये जो मिठाई है वो तैयार हो चुकी है। बिना गैस जलाए हमने इतनी शानदार सी मिठाई बना के तैयार की है। आप इसे किसी भी ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निश कर सकते हैं या इस तरह से आप यहाँ पे चांदी का वर्क लगा सकते हैं। इससे बिल्कुल मार्केट की तरह ये मिठाई देखने में लगती है। तो ये हमारी बहुत ही शानदार सी मिठाई तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। आज हम बनाने वाले बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली मिठाई की रेसिपी, इसे हम झटपट से बना करके तैयार कर लेंगे। इसे बनाने के लिए एक कप ले लिया है डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, यानी कि नारियल का बुरादा। आधा कप हम डाल लेते हैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप यहाँ पे किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। इलायची पाउडर डाल लेते हैं। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तीन से चार चम्मच हम डाल लेते हैं इसमें पिसी हुई चीनी और अब इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब हम इसमें दूध डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो दूध इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, तो इस तरह से आप एक या दो चम्मच ही इसमें दूध डालें। तो दो चम्मच दूध हमने इसमें डाला है और अच्छी तरह से अब हम इसे मिला लें। अगर आपका ये मिश्रण ज़्यादा गीला हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा नारियल का पाउडर डाल सकते हैं और अगर आपको इसमें दूध की ज़रूरत पड़े तो आप इसमें दूध डाल सकते हैं। तो पहले आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें, उसके बाद ही अगर आपको दूध की ज़रूरत पड़े तो डालें। सिर्फ दो चम्मच दूध से हमने इसे अच्छी तरह से गूँथ लिया है। तो ये जो मिठाई है ना, बहुत ही इंस्टेंटली बन करके तैयार हो जाती है। आप किसी भी फेस्टिवल में इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इसमें हमने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ नहीं किए हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, अच्छी तरह से इसे हमने गूँथ लिया है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से ये चिकना हो चुका है और सिर्फ दो चम्मच दूध से हमने इसे बना लिया है। अब हम इसे इस तरह से रोल कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हमने ले लिया है एक एल्युमिनियम फॉइल। आप यहाँ पे एल्युमिनियम फॉइल का यूज़ कर सकते हैं या तो फिर आप किसी भी प्लास्टिक शीट का यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस मिठाई को इसमें अच्छी तरह से इस तरह से रोल कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छी तरह से इसे टाइटली पैक कर लेना है ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब हम दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से इस तरह से बंद कर देते हैं। फ्रीज़र में अब हम इसे रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। इससे अच्छी तरह से ये सेट हो जाएगा। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे खोल लेते हैं।
ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा मिठाई जो है वो सेट हो चुका है और अब हम इसे काट के देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट में हमारी बहुत ही झटपट से मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है। आप देख ही सकते हैं ये कितनी आसानी से बन चुकी है और बहुत ही कम टाइम में इसे हमने बना लिया है। ये देखिए कमाल की हमारी मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। आप इसे ड्राई फ्रूट से या टूटी फ्रूटी से इस तरह से गार्निश कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये इंस्टेंट से बनने वाली मिठाई की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन ज़रूर दबाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.